A very warm welcome indeed to all the future company secretaries. Welcome to the mission series of financial management. MEPL की टीम वापस आ चुकी है अपने रिवीजन के सफर के साथ, ताकि आपकी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी को और इफेक्टिव और आपके अप्रोच को और प्रोडक्टिव बना पाए। जैसा कि आप जानते हैं, ये मिशन सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है रिवीजन करने के लिए from the upcoming examination point of view. तो इस वीडियो अपडेट लेक्चर को कंप्लीटली देखें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों को इसका बेनिफिट मिल पाए। पर आगे बढ़ने के पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे Subscribe करना ना भूलें, because इससे बेहतर कंटेंट आपको और कहीं पर भी नहीं मिलने वाला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिशन सीरीज का। पर मिशन सीरीज को स्टार्ट करने के पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता दूं जो लेक्चर के दौरान आपको फॉलो करना है। सबसे पहली बात कि जो नोट्स मैं फॉलो कर रहा हूं, जो नोट्स मैं रेफर कर रहा हूं, वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आपको अलग से नोट करने का कुछ भी दरकार नहीं है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर लीजिए और आपका काम हो जाएगा। नंबर टू, इस लेक्चर के दौरान कोई भी क्वेश्चन कॉपी मत करिएगा, कुछ भी लिखने का दरकार नहीं पड़ेगा। अगर कुछ लिखना भी है तो एक रफ पेपर हाथ के पास रखिएगा ताकि फास्ट कैलकुलेशन, फॉर्मूला लिखकर रिवाइज करना, टेक्निकल वर्ड्स को लिखकर याद करना, रिकॉल करना, that will be important. Lecture देखने के दौरान कैलकुलेटर को हाथ के पास रखें। एक कॉमन चीज मैं आपको बता दूं जो कॉमन मिस्टेक बच्चे करते हैं, कैलकुलेटर पे जीटी फंक्शन होना चाहिए। यानी जो भी बच्चे फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पेपर देने वाले हैं, from the capital budgeting point of view, time value of money point of view, calculator पे जीटी फंक्शन होना जरूरी है। तो वही कैलकुलेटर इस्तेमाल करें जिस पे जीटी फंक्शन हो। तो चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और आज के पहले मिशन सीरीज के सेशन में हम करने वाले हैं डिविडेंड पॉलिसी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है from the examination perspective. Lecture के दौरान हम थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल दोनों कवर करेंगे और जो नोट्स हमने आपके साथ शेयर किया है, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला है, उसमें practical sums with their solution and theoretical portion maximum from the ICSI content है, तो आपको अलग से कुछ और करने का दरकार नहीं पड़ेगा। लेक्चर के दौरान आज हम कवर करेंगे इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल पोर्शन, कुछ इंपॉर्टेंट सम्स, ताकि रिवीजन स्पीड में हो पाए और इफेक्टिवली कवर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहली चीज आती है कि सर डिविडेंड क्या होता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, dividend is a kind of return.
यानी रिटर्न एक्सपेक्टेशन है जो शेयर होल्डर अपने इन्वेस्टमेंट पे एक्सपेक्ट करता है, यानी dividend is a kind of return. Dividend किस पे कैलकुलेट होता है? बच्चा कहेगा सर प्रॉफिट पे कैलकुलेट होता है, पर मेरा सवाल यह है उस प्रॉफिट का नाम क्या है? तो उस प्रॉफिट का नाम है EAT, that is earning after tax, या EAIT, that is earning after interest and tax. I am repeating, अगर आपसे पूछा जाए कि डिविडेंड कैलकुलेट प्रॉफिट पे होता है, एकदम सही, तो प्रॉफिट का नाम क्या होगा? तो आप कहेंगे सर उसे कहते हैं EAT, that is earning after tax, या फिर EAIT, that is earning after interest and tax. यानी एग्जाम में कोई भी प्रॉफिट आपको दे दे, आपको देखना है क्या वो EAT है या EAIT है। अगर EAT या EAIT है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डिविडेंड अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे। पर अगर वो EAT या EAIT नहीं है तो कैलकुलेट करेंगे क्या? नहीं करेंगे। पहले EAT और EAIT निकालेंगे, उसके बाद डिविडेंड अमाउंट कैलकुलेट होगा। यानी बच्चों को ध्यान देने वाला बात है, एग्जाम में कोई भी प्रॉफिट दिया है पहले चेक कर लो कि अगर कोई एडजस्टमेंट का रिक्वायरमेंट है जिससे EAT और EAIT निकले तो पहले वो कैलकुलेट यानी कैलकुलेट करना, अदरवाइज आंसर गलत आएगा। तीसरा वाला पॉइंट, हमारे सिलेबस में इस चैप्टर में we are covering from equity share holder point of view, यानी हम लोग प्रेफरेंस की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग इक्विटी शेयर होल्डर की बात कर रहे हैं। यानी एक बहुत इंपॉर्टेंट गुरु मंत्र सम्स को बनाते वक्त कि भैया जो प्रॉफिट दिया है, मान लो टोटल प्रॉफिट दिया है, अब टोटल प्रॉफिट में इक्विटी का शेयर भी होगा, प्रेफरेंस का शेयर भी होगा। हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं इस चैप्टर में? सर इक्विटी शेयर होल्डर के बारे में। तो लॉजिक क्या कहता है, कॉमन सेंस क्या कहता है कि सर हम प्रेफरेंस वाला का प्रॉफिट हटा देंगे। यानी इस चैप्टर में, इस सम्स में रेगुलर क्लास के दौरान भी मैंने सम्स ऐसे कराए हैं जहां पर टोटल प्रॉफिट में से आपने प्रेफरेंस डिविडेंड का पोर्शन माइनस कर दिया, यानी उसके बाद जो प्रॉफिट बचा है that profit is for equity share holder only. यानी एग्जाम में कहीं पर भी किसी भी सम्स में अगर प्रेफरेंस शेयर्स की मौजूदगी है, अगर प्रेफरेंस शेयर्स की मौजूदगी है, हमने क्या सीखा था, क्या पढ़ा था रेगुलर क्लास में कि सर प्रेफरेंस डिविडेंड को माइनस कर देना है टोटल नेट प्रॉफिट से। याद आया क्या? वही ट्रीटमेंट यहां पे हम लोग बात कर रहे हैं। नीचे आ जाइए, माँ कंसेप्ट याद है ना? रेगुलर क्लास में हमने माँ कंसेप्ट के बारे में बात किया था कि सब सबको ही खा लेता है, किसी का खाना बचता नहीं है, जो खाना रह जाता है अब वो माँ का है, that is free profit, जिसके ऊपर और किसी का चार्ज नहीं है और इक्विटी शेयर होल्डर को माँ माना गया है। आइए नीचे, अगर हम लोग company law point of view में जाएं, कंपनी लॉ ने कभी नहीं बोला dividend payment is compulsory. Company law ने कभी नहीं बोला dividend payment is compulsory. Dividend देना है कि नहीं देना है मैनेजमेंट पे छोड़ दिया गया है। Let the management decide, because management takes care of day to day working. उनको बेटर पता है डिविडेंड देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। अगर उनको लगता है देना है तो वो देंगे, यानी बोर्ड मीटिंग में आपका प्रपोज होगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने कंफर्म किया कि देना है, तब मैटर आएगा शेयर होल्डर्स के पास जनरल मीटिंग में। वहां पे अगर पास हो गया, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने क्लियर किया अपनी मीटिंग में, वहां से आ गया शेयर होल्डर मीटिंग में, वहां पर अगर पास हो गया, then we can say that the dividend is declared, that the dividend is declared. और एक बार डिविडेंड डिक्लेयर हो गया तब पीछे हटा नहीं जा सकता। यानी यहां पर we are talking about Salman Khan approach. Wanted movie का डायलॉग है बच्चा, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद मैं खुद की भी नहीं सुनता। ध्यान दो, यानी एक बार डिविडेंड डिक्लेयर हो गया, अब भैया कंपनी तुम पीछे नहीं हट सकते। यानी जब तक डिविडेंड डिक्लेयर नहीं हुआ कंपनी लॉ साइलेंट है, चुप है, किसी तरह का इंटरफेरेंस, किसी तरह का डिस्टरबेंस कंपनी लॉ नहीं करता। लेट द मैनेजमेंट डिसाइड कि भैया आपको डिविडेंड देना है कि नहीं देना है। बट एक बार आपने डिक्लेयर कर दिया, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में पास, शेयर होल्डर की मीटिंग में पास, दोनों जगह पास होने के बाद ये डिविडेंड डिक्लेयर हो चुका है, वहां से company law major role play करता है। हमने ऑलरेडी इसके बारे में बात किया हुआ है that from the modern financial management point of view all the organizations are concerned about wealth maximization. यानी modern day corporate house profit maximization का मेन ऑब्जेक्टिव नहीं रखता, वो रखता है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का ऑब्जेक्टिव। यानी wealth maximization is from the longer term perspective, profit maximization short term perspective. Wealth maximization बड़ा होता है, उसका एक पार्ट है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। जानते हैं ना, पढ़ा था ना रेगुलर क्लास में, एकदम क्लैरिटी। और डिविडेंड पॉलिसी डिपेंड करता है मल्टीपल फैक्टर्स पे। ध्यान दीजिएगा, डिविडेंड पॉलिसी डिपेंड करता है मल्टीपल फैक्टर्स पे। और मेन टारगेट क्या है सर? मेन टारगेट है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, ना कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। वेल्थ मैक्सिमाइजेशन आज के दिन सारे मॉडर्न बिजनेस हाउसेस का मेन ऑब्जेक्टिव है। वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का पार्ट होता है profit maximisation. Is that clear? आगे बढ़ने के पहले मैं आपको दूंगा दो मिनट का टाइम, फटाफट इस पर्टिकुलर पेज को गो थ्रू करेंगे और उसके बाद अपने आगे बढ़ चलेंगे।
एकदम ध्यान से पढ़िए गाइस। मीनवाइल जो बच्चे बाद में ज्वाइन किए हैं, ये जो डॉक्यूमेंट है, ये जो डॉक्यूमेंट है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। अप्रॉक्सीमेटली 30-31 पेजेस का ये पीडीएफ है, जहां पर थ्योरी एंड प्रैक्टिकल हमने दोनों कवर किया है। यानी जो सम्स हमने अपने पीडीएफ में कवर किए हैं वो इंपॉर्टेंट है फ्रॉम द एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव, उसे जरूर एक बार रेफर करें। क्या यहां तक अपने क्लियर हैं? Last few seconds to go, just a normal reading is required. फिर अपने अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ बढ़ चलेंगे। डन है यहां तक? देख लिया एक बार। हरिया बच्चा, रेगुलर क्लास नहीं है, ये सब पढ़ा हुआ है। हम मिशन सीरीज में सिर्फ रिवाइज कर रहे हैं, साथ में तेजी से रिवाइज करें। Retention ratio, dividend pay out ratio आप ऑलरेडी जानते हैं, 100% होता है मैक्सिमम। रिटेंशन का मतलब रिटेन करना, पे आउट का मतलब पे कर देना, निकाल देना। अगर रिटेंशन रेशियो 40% है तो पे आउट रेशियो 60% है। रिटेंशन रेशियो 80% है तो पे आउट रेशियो 20% है। रिटेंशन रेशियो अगर 60% है, पे आउट रेशियो 40% है। तो आपको आइडिया लग गया concept about retention ratio and pay out ratio. नीचे आ जाइए, हम बात करेंगे कैपिटल एप्रिसिएशन के बारे में। आप ऑलरेडी ये बात जानते हैं, रेगुलर क्लास में मैंने कई बार बताया है, इन्वेस्टर को डिविडेंड से उतना मतलब नहीं है। डिविडेंड गुलाब जामुन की तरह है, मेन क्या है, डेजर्ट नहीं, मेन कोर्स है। तो मेन कोर्स क्या है आदमी के लिए, इन्वेस्टर के लिए? कैपिटल एप्रिसिएशन। यानी 100 शेयर आईटीसी का खरीदा 100 रुपए में अप्रैल में, 100 शेयर आईटीसी का खरीदा 100 रुपए में अप्रैल में, यानी कितना रुपया लगाया अप्रैल में? 10,000। दो महीने बाद एक शेयर का दाम हो गया 120, यानी 20 रुपए का एप्रिसिएशन मिला। यानी 100 शेयर मेरे पास हैं, यानी मेरा टोटल कैपिटल हो गया 12,000, यानी 10,000 लगाया था, दो महीने बाद इसका वैल्यू है 12,000, यानी मेरा कैपिटल एप्रिशिएट किया है 2,000 से। यानी this is the concept of capital appreciation. देखो एक बार एकदम गौर से, 100 शेयर्स हैं, एक शेयर का दाम 100 रुपया है, अप्रैल में लिया, 100 इंटू 100 10,000 रुपया अप्रैल में लगाया, दो महीने बाद एक शेयर का दाम है 120, यानी अगर 100 शेयर है मेरे पास तो यानी वैल्यू कितना हुआ सर? 12,000 हो गया। अप्रैल में कितना लगाया था? 10,000। अभी वैल्यू क्या है? 12,000। कितना एप्रिशिएट किया कैपिटल सर? 2,000 से। तो इस 2,000 को बोलेंगे कैपिटल एप्रिसिएशन, और इन्वेस्टर का मेन टारगेट यही होता है। अब आते हैं प्रैक्टिकल सम्स की तरफ। बट प्रैक्टिकल सम्स में जाने के पहले आपको मैं बता दूं कि जब भी आप देखेंगे रेलेवेंस डिविडेंड थ्योरी, जानते हैं ना, एक होता है रेलेवेंस मॉडल, एक होता है इररेलेवेंस मॉडल। रेलेवेंस मॉडल क्या बोलता है कि भैया डिविडेंड पॉलिसी इज इंपॉर्टेंट, आप क्या फॉलो कर रहे हैं, ज्यादा देंगे, कम देंगे, नहीं देंगे, उसका इंपैक्ट प्राइस पे पड़ेगा। यानी रेलेवेंस मॉडल कहता है dividend policy influences the stock prices. Irrelevance क्या कहता है? जैसा कि नाम बताता है इररेलेवेंट। इररेलेवेंस कहता है कि डिविडेंड पॉलिसी बेकार की बात है, उसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता प्राइसिंग पे। आपका जो इंपैक्ट पड़ेगा प्राइस पे वो होगा कमाने की औकात का, यानी अर्निंग कैपेसिटी। बेटा टेक्निकल टर्म है, लिखो एक बार, इररेलेवेंस मॉडल, एरो मार्क देकर अर्निंग कैपेसिटी। यानी डिविडेंड पॉलिसी से मतलब नहीं है, मतलब किससे है प्राइस को, कमाने की औकात से। <coughs> अब वहीं पर मैं आपको बताना चाहूंगा, रेलेवेंस मॉडल में जब भी हम क्वेश्चन देखते हैं, मैंने बताया था ना रेगुलर क्लास में, आर और केई को देखा जाता है। किसको देखा जाता है बेटा? आर और केई को। आर का मतलब रेट ऑफ रिटर्न, केई का मतलब कैपिटलाइजेशन रेट, एकदम सही। आर का मतलब रेट ऑफ रिटर्न, केई का मतलब कैपिटलाइजेशन रेट। यानी जब भी आप सम देखिएगा, आप पहले देखेंगे आर क्या है और केई क्या है। रेगुलर क्लास में क्या बताया था सर? आर का मतलब हुआ कंपनी कितना कमाता है अपने रिटर्न से। केई के बारे में क्या बताया था सर? केई का मतलब हुआ कैपिटलाइजेशन रेट, यानी शेयर होल्डर अगर खुद इन्वेस्ट करेगा तो कितना कमाएगा। तो सर आपने तो क्लियरली बताया था, जिसका परसेंटेज ज्यादा होगा, जिसका रिटर्न ज्यादा होगा, वही पैसा रखेगा, दूसरे को देकर कोई फायदा नहीं है, right. Like for example R equals to company का रिटर्न केई का मतलब कैपिटलाइजेशन रेट, शेयर होल्डर का रिटर्न, जिसका बड़ा होगा रिटर्न वही पैसा रखेगा। यानी अपने हम बात करने वाले हैं ऑप्टिमाइजेशन पे आउट रेशियो के बारे में और रिटेंशन रेशियो के बारे में। यानी आर ग्रेटर देन केई, ज्यादा कौन कमा रहा है? कंपनी कमा रही है सर। तो ऑप्टिमम पे आउट रेशियो 0%, यानी जब कंपनी ज्यादा कमा रही है तो पे आउट क्यों करना, पैसा क्यों निकालना, शेयर होल्डर को क्यों देना? तो उसमें ऑप्टिमम रिटेंशन क्या होगा? 100%। आर ग्रेटर देन केई, आर बड़ा है, कंपनी ज्यादा रिटर्न कमाएगी, पैसा किसके पास रहेगा? कंपनी के पास। तो ऑप्टिमम पे आउट रेशियो 0%, ऑप्टिमम रिटेंशन रेशियो 100%। वहीं उल्टा ले लो, आर लेस देन केई, यानी ज्यादा कौन कमा रहा है? शेयर होल्डर। किसके पास रहना चाहिए? शेयर होल्डर के पास। कंपनी के पास पैसा छोड़ के फायदा है क्या? नहीं sir. ऑप्टिमम पे आउट रेशियो उल्टा 100%, ऑप्टिमम रिटेंशन रेशियो उल्टा 0%। देखो एक बार एकदम गौर से, when R greater than KE growth firm, R less than KE declining firm. याद रखो बच्चा, रिवीजन हो रहा है। अगर तुम फर्स्ट टाइम इस सेशन को देख रहे हो और सोच रहे हो समझ में क्यों नहीं आ रहा, बेटा ये रेगुलर क्लास नहीं है, हमने बहुत टाइम देकर एकदम सुंदर तरीके से ग्रेजुअली इसे कंप्लीट कराया था। अभी तो क्विकली रिवाइज कर रहे हैं, तो फटाफट एक बार गो थ्रू करो। आर ग्रेटर देन केई यानी कंपनी ज्यादा कमा रहा है, growth firm, R less than KE company कम कमा रहा है, डिक्लाइनिंग फर्म, यानी ऑप्टिमम पे आउट रेशियो पहले वाले केस में 0, रिटेंशन 100, 100, 0। रफ पेपर में लिखकर प्रैक्टिस करो, growth firm, declining firm, growth firm R greater than KE, declining firm R less than KE. और नॉर्मल फर्म क्या था बेटा? आर इक्वल्स टू केई। इसका मतलब इनडिफरेंट, यानी कुछ भी फॉलो करो प्राइस सेम होगा। जो पीडीएफ मैंने आपको दिया है और जो हमारे रेगुलर क्लास के बच्चे हैं, आपको हमने ऐसा एक सम भी करवाया था जहां पर आर और केई आपका अगर इक्वल है किसी भी पे आउट में, चाहे 0 बोलो, 100 बोलो, 40 बोलो, 30% बोलो, प्राइस सेम आया है। इस पीडीएफ में ऐसा एक सम आपके लिए दिया हुआ है। एक सम का सब पार्ट है जहां आप देखेंगे आर शायद 11% है, केई भी 11% है, यानी आर ग्रेटर देन केई हो गया है। अलग अलग पे आउट रेशियोज पे प्राइस सेम आया है। टेक 30 सेकेंड्स टाइम, एक बार इस टेबल सॉरी, एक बार इस टेबल में serial number, situation, optimum retention और टाइप ऑफ फर्म का नाम लिखकर प्रैक्टिस कर लो। फटाफट स्क्रिबल करना, ज्यादा टाइम नहीं देना है। Your time starts now. जल्दी जल्दी बच्चा, एकदम फास्ट। डन है यहां तक। Growth firm, declining firm, normal firm. Growth firm, R greater than K, R बड़ा कंपनी बड़ा, optimum pay out 0%, optimum retention 100%। Declining firm, R less than K, company कम कमा रहा है, शेयर होल्डर ज्यादा कमा रहा है, optimum pay out 100%, optimum retention ratio 0%। R equals to K, normal firm, indifferent, indifferent, यानी कोई भी पे आउट फॉलो करो प्राइस सेम आएगा। आते हैं नीचे टाइप्स ऑफ डिविडेंड पॉलिसी, चार है। Number 1, regular dividend, usual rate of return. Number 2, stable dividend policy, irregular dividend, no dividend. जैसा कि नाम बताता है नो डिविडेंड, यानी डिविडेंड देते ही नहीं है। प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ऐसी बहुत कंपनीज हैं जिन्होंने आज तक डिविडेंड नहीं दिया है। इरेगुलर डिविडेंड यानी 2 साल बाद दिया, फिर 4 साल बाद दिया, फिर अगले साल दे दिया, फिर 10 साल तक नहीं दिया, यानी कोई पैटर्न नहीं है, कोई फिक्स नहीं है। स्टेबल डिविडेंड, यहां पर क्या क्या था? Percentage rupee, percentage plus rupee, यानी sorry rupee percentage, percentage plus rupee. Constant dividend per share, जैसा नाम बताता है sir constant dividend per share, यानी यहां पर अमाउंट फिक्स है। कांस्टेंट पे आउट रेशियो, यानी रेशियो यानी परसेंटेज को डिनोट करता है, यानी परसेंटेज फिक्स है। Stable rupee dividend plus extra dividend, यानी रुपया फिक्स था कि इतना देंगे और अगर एक्सेस प्रॉफिट हुआ तो उसका एक परसेंटेज देंगे, यानी एक constant dividend per share, constant pay out ratio, stable rupee dividend plus extra dividend. The first one is regular dividend, that is usual rate, regular income, regular earning. यानी कीवर्ड्स है बच्चा, usual rate, regular income, regular earning. आते हैं नीचे की तरफ, स्ट्रेट अवे आएंगे अब थ्योरीज ऑफ डिविडेंड में, यानी स्ट्रेट अवे हम लोग आ चुके हैं सम्स वाले पार्ट में। रफ पेपर निकाल के रखो, कुछ फॉर्मूलाज लिखकर प्रैक्टिस करना है, फिर आगे बढ़ना है।
रेलेवेंस ऑफ डिविडेंड आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया है इसके बारे में कि ये कहता है dividend policy is important and it influences the stock prices. Irrelevance of dividend, dividend policy is not important and it not influences the stock prices. जो इन्फ्लुएंस करता है वो कमाने की औकात है, यानी earning capacity. Relevance of dividend के दो पार्ट हैं, Walters model, Gordon's model. Walters model, Gordon's model. Irrelevance में MM approach, number two marginal analysis and residual theory. Marginal analysis and residual theory. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रेलेवेंस ऑफ डिविडेंड के साथ। ऑलरेडी आप जानते हैं कि sir dividend policy influences the price, और हम लोगों को सम्स बनाते वक्त आर और केई का रिलेशनशिप देखना है और उसी के बेसिस पे optimum pay out, optimum retention ratio determine करने के बाद ये आउटकम आएगा कि क्या कंपनी ऑप्टिमम फॉलो कर रही है। अगर नहीं कर रही है तो आंसर में दो निकलेंगे, एक एज पर क्वेश्चन और एक एज पर ऑप्टिमम लेवल। और अगर कंपनी ऑप्टिमम लेवल फॉलो कर रही है तो एक ही आंसर निकलेगा। रेगुलर क्लास का डिस्कशन याद आया क्या? When we have a question on relevance of dividend, यानी वॉल्टर्स और गॉर्डन मॉडल के ऊपर क्वेश्चन आता है। पहले बात कर लेते हैं वॉल्टर्स मॉडल को लेकर। तो यहां पर हमने क्या देखा था सर, एकदम क्लियर कट है। सम में पहले आर और के ई मैच करेंगे कि दोनों का वैल्यू क्या है, फिर देखेंगे आर बड़ा है कि के ई, उससे ऑप्टिमम लेवल का आइडिया लग जाएगा। फिर चेक करना है अगर ऑप्टिमम पे आउट हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, ये लोग फॉलो कर रहे हैं कि नहीं। अगर क्वेश्चन में फॉलो नहीं कर रहे हैं तो एक प्राइस निकलेगा एज पर क्वेश्चन और एक प्राइस निकलेगा एज पर ऑप्टिमम लेवल। आते हैं straight away. Walters model develop किया था जेम्स ई वॉल्टर ने। हमें ऑलरेडी पता है इसके बारे में that the dividend policy can influence the stock prices. पहले क्या चेक करना है, we need to check the relationship between R and K E. बात हुआ ना इसके बारे में, ये है स्टेप वाइज हमने लिखवा दिया है। तो जो बच्चे हमारे रेगुलर क्लास के बच्चे नहीं हैं, मैं उनको बता दूं, हमने अपनी समरी कॉपी में, यानी आज आप जान लीजिए, if you don't know about it, हमारे स्टूडेंट्स को पूछिएगा, हमने क्लास के दौरान एकदम ब्यूटीफुल तरीके से समरी कॉपी और फॉर्मूला शीट डेवलप करवाया है। समरी कॉपी और फॉर्मूला शीट डेवलप कराया है ताकि इफेक्टिव लर्निंग हो, इफेक्टिव रिवीजन हो। एग्जाम के एक महीना पहले, दो महीना पहले एंड इवन एक दिन पहले, जब चौबीस घंटे से कम का टाइम बचा है।
और यही समरी कॉपी, यही फॉर्मूला शीट जो हमने क्लास में रेगुलर बच्चों के साथ डेवलप कराया था, वो उनका बेस्ट फ्रेंड साबित होगा उनके आने वाले एग्जाम के लिए। तो जो बच्चे हमारे रेगुलर क्लास के हैं, समरी कॉपी और फॉर्मूला शीट ऑलरेडी अपडेटेड है जिनकी, उनको पता है उनके पास क्या एसेट्स पड़ा है। जो हमारे पास एग्जामिनीज हैं, पास बच्चे हैं, बच्चे हैं सॉरी not बच्चे, जो हमारे पास स्टूडेंट्स हैं, <coughs> उनके पास भी समरी कॉपी और फॉर्मूला शीट है। तो काइंडली लोगों को बताएं कि समरी कॉपी और फॉर्मूला शीट कितनी इंपॉर्टेंट है रिवीजन एंड लर्निंग के लिए। तो भैया आगे बढ़ा जाए, वहां पर हमने एकदम डिटेल में लिखवा दिया है कि कैसे स्टेप्स को फॉलो करना है। तो स्ट्रेट अवे आएंगे फॉर्मूला पे। तो वॉल्टर्स मॉडल का फॉर्मूला क्या है? D plus R by K E into E minus D whole divided by K E. Rough paper निकाल लीजिए। P equals to D plus R by K E E minus D whole divided by K E. E का मतलब अर्निंग पर शेयर, डी का मतलब डिविडेंड पर शेयर, आर का मतलब रेट ऑफ रिटर्न, के ई का मतलब कैपिटलाइजेशन रेट। याद रखिएगा ये परसेंटेज अमाउंट नहीं है, ये जो डी है ये परसेंटेज अमाउंट नहीं है, ये एग्जैक्ट अमाउंट है। परसेंटेज वाला मत बैठा दीजिएगा। और मैं वापस से बताना चाहूंगा, एग्जाम में अगर आपका न्यू सिलेबस है और सब्जेक्टिव में है आप, तो भैया आपको ध्यान देना है कि आपको स्टेप मार्किंग के लिए, फुल मार्क्स पाने के लिए सारा फॉर्मूला पूरा लिखना पड़ेगा आपका वेयर एज के साथ। जो बच्चे शॉर्टकट मारते हैं एग्जाम में, बेटा स्टेप मार्किंग में मार्क्स कट जाएगा। अगर सब्जेक्टिव पेपर है तुम्हारा और तुम शॉर्टकट मारोगे, तुम्हारा मार्क्स कटेगा और जहां तुम अच्छा स्कोर कर सकते हो वहां पर तुमको प्रॉब्लम होगी। तो अभी भी टाइम है, रेगुलर क्लास के साथ रिवीजन करते वक्त स्टेप्स को प्रॉपरली एक्सपैंड करके लिखना, ताकि कहीं पर भी एग्जामिनर को मौका ना मिले मार्क्स काटने का। Is that clear? P equals to D plus R by K E into E minus D whole divided by K E. Sums देख लीजिए, 0.12 का मतलब है 12%। तो हमारे पास ऑलरेडी सारे फिगर्स दिए हैं। तो क्वेश्चन में पहले क्या देखते हैं सर, आर और के ई का रिलेशनशिप। आर 12% है, के ई 10, यानी case of R greater than K E, company ज्यादा कमा रहा है तो पैसा किसके पास होना चाहिए? कंपनी के पास। तो ऑप्टिमम पे आउट क्या होगा? 0%, ऑप्टिमम रिटेंशन 100%।
पर as per the question dividend zero होना चाहिए था ऑप्टिमम लेवल के हिसाब से, right? Because optimum pay out तो 0% है, पर ये लोग क्या कर रहे हैं, 2 रुपया दे रहे हैं। तो मेरा पहला सवाल, क्या कंपनी ऑप्टिमम लेवल फॉलो कर रहा है? The answer is no, company is not following the optimum level. तो दो आंसर निकलेगा, पहला आंसर निकलेगा एज पर क्वेश्चन, दूसरा आंसर निकलेगा एज पर ऑप्टिमम लेवल। यानी पहले वाले क्वेश्चन के हिसाब से हमने डी के जगह 2 बैठाया। पीडीएफ देखो बेटा, डिविडेंड दिया है क्वेश्चन में 2, आर दिया है 12% यानी 0.12, 0.104 माइनस 10, क्या आपका आंसर 44 आया? गौर से देखिएगा, हम लोग कर रहे हैं एज पर क्वेश्चन, यानी ऑप्टिमम लेवल पे नहीं कर रहे हैं अभी। क्या आपका आंसर 44 आया? यही आंसर आएगा। फटाफट करिए एक बार। 2 दिया है dividend as per question, optimum level में 0 होना चाहिए था because optimum pay out ratio is 0%। Done. अब अगर अपने ऑप्टिमम पे आउट में जाएं, यानी ऑप्टिमम पे आउट इज 0, तो डी भी होगा 0, उसके हिसाब से आंसर आएगा 48। करके देखो, फुल स्क्रीन कर रहा हूं। ये हो गया एज पर क्वेश्चन गिवन, ये हो गया एज पर क्वेश्चन गिवन, और ये हो गया as per optimum pay out. Clear है क्या? देख लो एक बार फटाफट कैलकुलेटर के ऊपर। डन है यहां तक। आते हैं अगले पार्ट की तरफ। स्ट्रेट अवे आइए मेरे पीडीएफ में ऑन इलस्ट्रेशन नंबर 5। अब इलस्ट्रेशन नंबर 5 रेगुलर सम जैसा ही है, पर डिफरेंस खाली क्या है, यहां पर हमने टोटल डिविडेंड और टोटल अर्निंग दिया हुआ है, यानी क्वेश्चन में टोटल डिविडेंड दिया है और सॉरी टोटल अर्निंग दिया है, यानी टोटल प्रॉफिट दिया है और नंबर ऑफ शेयर्स दिया है। तो टोटल अर्निंग दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, तो अर्निंग पर शेयर निकल जाएगा, that is 20 lakhs divide by 2 lakh, that is rupees 10, right. Pay out is 20%, यानी 2 लैक्स हो, 4 लैक्स हो जाएगा। <clears throat> ध्यान दीजिए यहां पर, स्ट्रेट अवे आते हैं इस पोर्शन में। अर्निंग पर शेयर आ गया रुपीज 10। अगला पार्ट देखिए, 20 लाख का 20%, 4 लाख हो गया अपना Total dividend. Number of shares दिया है तो दो रुपया आ गया अपना straight away dividend per share. एकदम सही कहा आपने कि सर टेन अगर अर्निंग पर शेयर है, इसका ट्वेंटी परसेंट करते तब भी टू आता, तो दोनों में से कोई भी प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन की तरफ बढ़ गए। जाहिर सी बात है आर दिया है एट परसेंट, के ई दिया है ten percent, so case of R less than K E, यानी ऑप्टिमम पे आउट रेशियो होगा हंड्रेड परसेंट। पर क्या हंड्रेड परसेंट फॉलो हो रहा है? The answer is no, right. यहां पर हमने क्या किया, यहां पर हमने पहले स्ट्रेट अवे कैलकुलेशन किया as per data given. So दो रुपया पेमेंट हो रहा है, that is dividend per share is two. तो कैलकुलेट जब किया तो एटी फोर आएगा। सोल्यूशन देखिए, क्वेश्चन देख लो बच्चा, पीडीएफ तुम्हारे पास ही है। क्वेश्चन से देखो जो हमने सोल्यूशन में वैल्यू पुट किया है वो क्लियर है कि नहीं। We are revising right now, पहली बार कंसेप्ट नहीं बता रहे हैं तो स्पीड को मेंटेन रखें ताकि जल्दी जल्दी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हम रिवाइज कर लें। तो क्या आपका एटी फोर आ गया? डन यहां तक। तो दो रुपया डिविडेंड पे आउट रेशियो दे रहा है, टोटल अर्निंग कितनी है सर? अर्निंग पर शेयर अगर देखें तो दस रुपया, R is less than K, तो पे आउट रेशियो ऑप्टिमम वाला हंड्रेड परसेंट होना था, यानी अर्निंग पर शेयर दस रुपया तो डिविडेंड पर शेयर भी दस रुपया। तो यानी जब हमने ऑप्टिमम लेवल को मेंटेन किया तो डी के जगह बैठा दिया टेन, ई के जगह टेन ही होगा, आठ परसेंट दस परसेंट दस परसेंट हंड्रेड आएगा आंसर। यानी as per data given eighty four and as per optimum level hundred होगा। क्या आपका आ गया? क्या यहां तक एकदम क्लियर है? बढ़ा जाए आगे, आते हैं अगले पार्ट में। ये सिमिलर काइंड ऑफ सम्स हैं तो यहां पर इससे टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं। लेक्चर खत्म होने के बाद पीडीएफ आपके पास रहेगा, आप वहां से इसको क्विकली रिवाइज कर लीजिएगा। आते हैं अगले पार्ट में, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला को देख लेते हैं। अर्निंग पर शेयर का फॉर्मूला ऑलरेडी आप जानते हैं, total earnings divided by number of shares, dividend per share total earning into dividend pay out ratio, या फिर total dividend divided by number of shares. Clear है? देखिए वापस से एक बार, डिविडेंड पर शेयर का फॉर्मूला है total earning into dividend pay out ratio, total earning into dividend pay out ratio और total dividend divided by number of shares. Earning per share equals to total earnings divided by number of shares. हालांकि ये फॉर्मूला कॉमन सेंस पे ही है, बट फिर भी कुछ बच्चे अगर याद करना चाहें तो यहां से याद कर सकते हैं।
आते हैं, आगे बढ़ते हैं। <coughs> वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, एग्जाम में अगर रेट ऑफ रिटर्न यानी आर, आपको अच्छे से पता है ना, वॉल्टर्स मॉडल में, रेलेवेंस मॉडल में आर और केई का अच्छा इंपॉर्टेंस है। आर और केई का अच्छा इंपॉर्टेंस है, रिलेशनशिप चेक करना पड़ता है सम्स बनाते वक्त। तो आर को कहते हैं रेट ऑफ रिटर्न, आर को कहते हैं रेट ऑफ रिटर्न। यानी क्वेश्चन में कई बार आपको रेट ऑफ रिटर्न की जगह पर बोल देगा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, यानी from the dividend policy chapter अगर रेट ऑफ रिटर्न के जगह इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न भी बोल दे तो बात सेम है। कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि सर ने क्लास में रेट ऑफ रिटर्न कहा था, यहां पर तो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न कह रहा है, दोनों एक ही बात है। Is that clear? आते हैं नीचे स्ट्रेट अवे सम नंबर 8 पे। अब इस सम नंबर 8 पे आप देखेंगे प्रेफरेंस डिविडेंड का जिक्र है। मैंने मां कंसेप्ट में क्या बताया था कि भैया इस चैप्टर में हम लोग इक्विटी पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं, तो अगर एग्जाम में या क्वेश्चन में टोटल प्रॉफिट दिया है तो आपको तो ऑलरेडी पता है सर टोटल प्रॉफिट दिया है मतलब इसमें इक्विटी भी है प्रेफरेंस भी है, इक्विटी भी है और प्रेफरेंस भी है। अगर क्वेश्चन में प्रेफरेंस के बारे में कुछ नहीं बोला, अगर क्वेश्चन में प्रेफरेंस के बारे में कुछ नहीं बोला तो जितना प्रॉफिट दिया है सर इक्विटी का मान के कर लेंगे, जितना प्रॉफिट दिया है इक्विटी का मान के कर लेंगे। बट अगर क्वेश्चन में प्रेफरेंस का जिक्र किया है तो प्रेफरेंस डिविडेंड को माइनस करना पड़ेगा टोटल प्रॉफिट में से, प्रेफरेंस डिविडेंड को माइनस करना पड़ेगा टोटल प्रॉफिट में से। और ये सम एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है because यहां पर आप देख पा रहे हैं प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में बात हो रही है। रीड द क्वेश्चन वंस, ध्यान दीजिएगा। नेट प्रॉफिट टोटल है 30 लाख, तो टोटल प्रॉफिट अगर 30 लाख है, इसमें इक्विटी का भी प्रॉफिट है, प्रेफरेंस का भी प्रॉफिट है, तो दोनों को अलग-अलग करना पड़ेगा because this chapter is from equity share holder point of view. 12% preference shares of 1 crore, यानी डिविडेंड अमाउंट कितना हो गया 12 लाख, यानी 30 लाख में से 12 लाख माइनस करेंगे तो 18 लाख बचेगा, and that is the profit for equity share holder. यानी आपका सम स्टार्ट होगा टोटल अर्निंग ऑफ 18 लाख से, ना कि 30 लाख से। फुल स्क्रीन कर रहा हूं, एक बार इस ट्रीटमेंट को देखिए, रिवाइज करिए, अगर क्लैरिटी है फिर ही आगे बढ़ेंगे।
यानी रेगुलर क्लास में इसके बारे में हमने आपको बताया था कि भैया अगर प्रेफरेंस का ट्रीटमेंट है तो माइनस तो करना पड़ेगा। रेस्ट पोर्शन एकदम सेम है। देखो यहां पर हमने यहां पर देखो वही किया है। क्वेश्चन में केई मिसिंग था तो मैंने सोल्यूशन में अज्यूम किया है 15%। आप यहां पर लिख लीजिए 15% केई। अज्यूम करने का दरकार नहीं है, आप स्ट्रेट अवे क्वेश्चन में ऐड कर लीजिए 15% है केई। इस पार्ट को देखिए, स्टार्ट हुआ है 18 लाख से, टोटल प्रॉफिट है 30 लाख, माइनस किया प्रेफरेंस डिविडेंड 18 लाख जो आया यही इक्विटी का प्रॉफिट है, वही स्टार्ट होता है यहां से। रेस्ट चीजें सेम है, यानी इस क्वेश्चन में प्राइस नहीं निकालना है, प्राइस ऑलरेडी दिया है, आपको डिविडेंड पे आउट रेशियो मांगा है। टेक 2 मिनट्स का टाइम, मैंने आपको फर्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप बता दिया जो रिवाइज करने के लिए इंपॉर्टेंट था। ये रेगुलर क्लास का सम ही है। टेक 2 मिनट्स, सॉल्व करिए इसको और मुझे बताइए क्या आपका पे आउट रेशियो 85% आया। 85% ही आना चाहिए। ध्यान रखिए डिविडेंड अमाउंट अलग है, यानी D plus R by K E, जो D है वो अमाउंट है, पे आउट रेशियो यानी परसेंटेज नहीं। तो जो आप कैलकुलेट करेंगे इक्वेशन में that is a dividend amount, उसको आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, याद रखिएगा। फुल स्क्रीन किया, 2 मिनट लीजिए और इसे सॉल्व कीजिए फटाफट एवरीवन।
चलिए, I believe आप लोगों ने सम को बना लिया होगा और सबका आंसर भी आ गया होगा। सोल्यूशन ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है, तो सोल्यूशन की चिंता करने की कोई बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं अगले सम की तरफ और इस सम में पहले हम लोग देखेंगे हमारा फॉर्मूला, यानी we are talking about Gordon's model, यानी रेलेवेंस मॉडल में एक और फॉर्मूला है that is Gordon's model, that is P equals to E into one minus B divided by K E minus B R. यानी गॉर्डन्स मॉडल का फॉर्मूला है E into one minus B divided by K E minus B R. P equals to <coughs> E into 1 minus B divided by K E minus B R. Gordon's formula. बढ़ते हैं आगे की तरफ और आते हैं स्ट्रेट अवे। आपको ध्यान में होगा मैंने एक सम के बारे में बताया था जहां पर आर और के ई इक्वल होने से किसी भी पे आउट रेशियो पर सेम प्राइस आएगा, वो यही वाला सम है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अलग-अलग पे आउट्स पे आर और के ई सेम है, यानी 11% ही है। अपने देख रहे हैं प्राइस सेम आया, and this is the reason why at R equals to K E we have mentioned in the table that optimum payout ratio and retention ratio are indifferent. Is that clear? आते हैं नीचे के तरफ एंड स्ट्रेट अवे एक इंपॉर्टेंट सम के तरफ आते हैं। यहां पर हम लोग दो तीन फॉर्मूला जानेंगे। आपको ध्यान में होगा मैंने आपको बताया था, जो हमारे रेगुलर क्लास के बच्चे हैं या जो हमको यूट्यूब में फॉलो करते हैं, कि बॉस are और के ई इंपॉर्टेंट है, जब तक उनका रिलेशनशिप डिटरमाइन नहीं होता आप आगे सम नहीं बढ़ा पाएंगे। पर कितनी बार देखा गया है एग्जाम में के ई मिसिंग है, के ई नहीं दिया हुआ है, पर उसके बदले प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, यानी केई नहीं दिया है, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है। मेरा सवाल आप जानते हैं ऑलरेडी, बट मैं आपसे सुनना चाहता हूं कि अगर केई नहीं दिया और प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, क्या सम बना पाएंगे? The answer is yes sir, बना लेंगे। सर प्राइस अर्निंग रेशियो को इन्वर्स अगर कर देते हैं, उल्टा अगर कर देते हैं, तो भैया केई निकल आता है। तो अगर कोई कहता है KE equals to one by P, the answer is right. यानी अगर एग्जाम में प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, केई नहीं दिया, आप इन्वर्स कर देंगे तो केई निकल जाएगा। अब बात करते हैं आर के बारे में, यानी आर भी अगर मिसिंग है एग्जाम में तो किस डेटा से आर निकाला जा सकता है। तो देखिएगा, इसका फॉर्मूला है earnings by paid up capital, earnings by paid up capital और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करने से परसेंटेज में आंसर आता है। पता है ना बेसिक मैथ्स बच्चा, if you are multiplying it by hundred we get <coughs> आपका परसेंटेज में आंसर। तो हमने यहां क्या देखा, केई मिसिंग, प्राइस अर्निंग दिया है, इन्वर्स कर दो, केई निकल आएगा। वहीं पर हमने क्या देखा, सर are नहीं दिया है, पेड अप कैपिटल दिया है, टोटल अर्निंग्स दिया है, तो earnings by paid up capital into hundred कर दो तो आर निकल आएगा। तो यानी कभी भी अगर केई और आर मिसिंग है और ये सारे डेटा अवेलेबल हैं तो आर और केई निकाल लोगे ना। फटाफट आ जाओ इस सम में, सम नंबर इलेवन, जेड लिमिटेड वाला पीडीएफ ऑलरेडी आपके पास है, गो थ्रू करो एक बार। केई नहीं दिया हुआ था, पी ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट था, इन्वर्स किया तो एट परसेंट आ गया। कैलकुलेटर उठाओ, वन डिवाइडेड बाय twelve point five into hundred करो, एट परसेंट आया क्या? देखो एक बार, एकदम एट परसेंट आ गया होगा। वहीं पर आ जाओ आर में, टोटल अर्निंग्स है चार लाख, पेड अप कैपिटल है चालीस हजार, नंबर ऑफ शेयर्स है, तो भैया टेन परसेंट निकल आया, राइट। मेजर तो यही था, आर है टेन परसेंट, केई है eight percent, R greater than KE वाला केस है, हो गया ना। Optimum pay out zero percent, optimum retention ratio hundred percent. दो आंसर निकालना है, एक एज पर क्वेश्चन गिवन, एक एज पर ऑप्टिमम लेवल। तो कैलकुलेट करो, तो पहला आंसर आया one thirty one point two five. Solution देखो बच्चा, और देखो क्या तुम्हारा आंसर आया।
कुछ सम बनाने का दरकार नहीं है, पीडीएफ को रेफर करो और कैलकुलेटर में करके देखो, सम का फ्लो देखो। फॉर्मूला ऑलरेडी पता है, P equals to D plus R by K into E minus D whole divided by K E. अगर वहां तक बन जाता है फॉर्मूला अगर पता है, सिर्फ वैल्यू पुट करो, एक एज पर क्वेश्चन गिवन और एक एज पर ऑप्टिमम लेवल। और मुझे बताओ क्या 131.25 एज पर क्वेश्चन गिवन आया? आया क्या? देखो बच्चा एक बार एकदम ध्यान से, आ गया क्या? Very very nice. और वहीं पर ऑप्टिमम लेवल देखो, जीरो पकड़ोगे, ऑप्टिमम पे आउट रेशियो 0% होगा because R greater than K E है, तो जीरो बैठा दिया डी में तो 156.25 आएगा। फुल स्क्रीन कर रहा हूं, ये भी वैल्यू बैठा कर देख लो। आर था 10%, के ई है 8%, डी होगा 0, ई है 10। आ गया क्या? डन है एकदम, यानी एकदम परफेक्ट तरीके से ये वाला पार्ट आपने रिवीजन कर लिया है। आते हैं नीचे के तरफ, Irrelevance dividend model, Modigliani method, P zero equals to D one plus P one divided by one plus R. याद करो बच्चा, P zero equals to D one plus P one divided by one plus R के जगह मैंने रेगुलर क्लास में के ई लिखने को बोला था, याद आया क्या? Because ये कैपिटलाइजेशन रेट ही होगा, तो आर लिखने के जगह पर के ई लिख दो ताकि किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रहे। जो बच्चे हमारे रेगुलर क्लास के नहीं हैं उनको मैं बता दूं कि कोई कोई मैट में यहां पर जहां मैंने के ई लिखा है वो आर लिखते हैं, पर इसको रेट ऑफ रिटर्न नहीं कहते हैं, कैपिटलाइजेशन रेट ही कहते हैं। तो इंस्टेड ऑफ राइटिंग आर, ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं, आर दो बार लिख रहे हैं, एक जगह रेट ऑफ रिटर्न एक जगह कैपिटलाइजेशन रेट, यूनिफॉर्मिटी के लिए D one plus P one divided by one plus K E कर दो। डी वन का मतलब dividend after 1 year, D two का मतलब dividend after 2 years, D three का मतलब dividend after 3 years, P one का मतलब price after 1 year, P two का मतलब price after 2 years, P three का मतलब price after 3 years. D zero current dividend, P zero current market price. Clear है? ये जो जीरो है ये डिनोट करता है करंट टाइम, ये जो 1 है at the end of 1 year denote करता है।
अब इस पर्टिकुलर पोर्शन में बच्चे जब सम्स बनाएंगे, मैं डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा सम में, because सोल्यूशन ऑलरेडी आपके पास है। आप जितना खुद रिवाइज करेंगे आपके लिए और बेटर होगा क्लास के बाद। मैं आपको मेजर प्रॉब्लम एरियाज बता देता हूं, ताकि जब रिवाइजन आप करने बैठे डिटेल्ड में खुद से, तब आप इन सारी चीजों पे ध्यान दें, क्योंकि इन्हीं सब चीजों पे आपका सम डिपेंड करेगा कि आप कितनी आसानी से सही बनाते हैं। इस पैटर्न में लोग ज्यादा गलती करते हैं कि क्वेश्चन में डी जीरो दिया है या डी वन, डी जीरो दिया है या डी वन। अगर लाइन कहा गया है the company is thinking to pay at the end of the year दो रुपया, my question is क्या कंपनी ने पे कर दिया? नहीं, तो ये डी जीरो नहीं होगा। Thinking to pay during the year के बाद देगा तो वो तो डी वन होगा ना। क्लियर है एकदम? तो इस बात का ध्यान रखना। लाइक फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन देखते हैं। <coughs> The company is considering dividend of 2.50 for the current year. कुछ बच्चे होंगे जो यहां करंट ईयर देखते ही बोलेंगे कि सर ये डी जीरो होना चाहिए, बल्कि बेटा ये डी वन होगा, because करंट ईयर में देने का सोच रहा है, करंट ईयर खत्म हो गया क्या? अभी भी तो समय बाकी है। जब समय बाकी है, सोच रहे हैं करंट ईयर खत्म होने के बाद देंगे, तो वो डी वन हुआ ना, डी जीरो कैसे? मैक्सिमम बच्चे इसी पार्ट में गलती करते हैं और अटकते हैं, तो सम बनाते वक्त इसका ध्यान रखिएगा, राइट? और यस, इलस्ट्रेशन 15 में लिख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें एक चीज मैं आपको रिकॉल करा लूं कि मान लीजिए 6 लाख रुपया आपकी कमाई है, 6 लाख रुपया आपने अर्न किया है। अब D one plus P one divide by one plus K E, M M approach में क्या बोलता है? When the dividend is paid, when the dividend is not paid. याद आया क्या? रेगुलर क्लास बच्चा लोग जो खुद से भी पढ़े हैं, बेटा ध्यान में आया क्या? एमएम अप्रोच में ये कंसेप्ट है, दो आंसर निकालते हैं अपने, when dividend is paid, when dividend is not paid. When dividend is not paid और not declared, better to say technical, when dividend is not declared, what is the value of dividend? Zero. जब डिविडेंड डिक्लेयर ही नहीं हुआ तो डिविडेंड का जो वैल्यू है डी वन, क्या लेंगे सर? जीरो लेंगे, डिक्लेयर ही तो नहीं हुआ तो थोड़ी इसको गायब कर देंगे, will consider zero, right? तो अगर 6 लाख की कमाई है और मान लो 2 लाख रुपया डिविडेंड है, तो when declared तो 2 लाख रुपया माइनस कर दिए, हाथ में कितना बचा? 4 लाख। वहीं पर नॉट डिक्लेयर्ड तो डिविडेंड अमाउंट इज 0, तो हाथ में कितना बचा? 6 लाख। यानी इलस्ट्रेशन नंबर 15 जो एक इंपॉर्टेंट सम है वो इसी अंडरस्टैंडिंग पे बेस्ड है कि भैया कमाई अगर 6 लाख है, 2 लाख रुपया डिविडेंड डिक्लेयर्ड है तो 2 लाख चला गया, हाथ में बचा 6 लाख। 6 लाख रुपया कमाई है, डिविडेंड डिक्लेयर्ड नहीं है तो कुछ नहीं गया बाहर, पूरा का पूरा 6 लाख रुपया हाथ में बचा। Is that clear? तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट पार्ट था वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। तो इस मिशन सीरीज का पहला मोटिव तो ये है, important tricky and confusing part को लेक्चर में डिस्कस करना, ताकि स्टूडेंट्स उसको ध्यान रखकर अपनी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी को और इफेक्टिव बनाएं। इस मिशन सीरीज के डिविडेंड पॉलिसी वाली क्लास में यहीं तक मैं डिस्कस करूंगा। इस लेक्चर के खत्म होने के बाद और अगले मिशन सीरीज के चैप्टर को पिक करने के पहले आपकी ड्यूटी होगी, ये जो पीडीएफ हमने आपके साथ शेयर किया है, इतनी मेहनत से बनाया है, इसे एक बार गो थ्रू जरूर करें। यानी ये क्विक रिवीजन मटेरियल है आपको मदद करने के लिए। खुद भी रेफर करें, फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। जो बच्चे हमारे शेड्यूल के बारे में जानना चाहते हैं, शेड्यूल ऑलरेडी आपके साथ शेयर हो चुका है हमारे अलग-अलग सोशल मीडिया हैंडल्स पे। जिन बच्चों को नहीं मिला है बच्चा, फटाफट हमारे social India social media handles पे ज्वाइन कर लें, Telegram Channel को ज्वाइन करें। सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दिया हुआ है, हमारी वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, ताकि बाकी इंफॉर्मेशन भी आप वहां से ले पाएं। आज की क्लास में इतना ही। इस लेक्चर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, मिशन सीरीज के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी बताएं ताकि मैक्सिमम लोगों को इसका बेनिफिट मिल पाए। तो from this from my side this much only for today. Till then take care, good bye and all the best.